तो फाइनली गाइज MHT-CET के अब जो रिजल्ट्स है वो रिलीज हो चुके हैं एंड होप सो आप सभी स्टूडेंट्स ने अपना जो रिजल्ट है वो चेक कर लिया होगा। रिजल्ट के बाद गाइज मैक्सिमम स्टूडेंट्स के मन में यही डाउट रहता है कि अब हमारे जो एडमिशन प्रोसेस है वो कब स्टार्ट होंगे, कब हमें फॉर्म भरना पड़ेगा, कब हमारी कैप राउंड की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होगी, कब हमारा मेरिट रैंक आएगा एंड और भी बहुत सारी चीज़ें। तो इस वीडियो में गाइज मैं आपको एक्चुअल में बताऊंगा कि कब आपकी जो एडमिशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो सकती है, कितना टाइम इसको जो है वो लगेगा, साथ ही में प्रोसेस स्टार्ट होने के बाद उसमें कितनी स्टेप्स होती है, क्या क्या वहाँ पे रहता है, वो भी मैं आपको विथ एग्जाम्पल्स जो है वो शो करूँगा ताकि आपको एक क्लैरिटी आए एंड समझ में आए कि कैसे आपकी पूरी जो एडमिशन प्रोसेस है वो चलेगी। तो वीडियो एंड तक देखते रहो एंड अगर आप चैनल पर न्यू हो गई तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि आपको एडमिशन प्रोसेस से रिलेटेड सारी जो डिटेल्स है वो टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो सबसे पहले तो गाइस स्टूडेंट्स के मन में यही डाउट आएगा कि जो एडमिशन प्रोसेस है ये कब से जो है वो स्टार्ट हो सकती है। तो ये बताने से पहले गाइस मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ। अभी हमारी जो सीईटी एग्जामिनेशन हुई थी उसके लिए गाइस हमारे एक ही सिंपल जो पोर्टल है वो था, जिसमें पीसीबी ग्रुप के भी स्टूडेंट्स थे, पीसीएम के भी स्टूडेंट्स थे एंड वहाँ पे सारी जो चीज़ है वो करना था। बट जब गाइस एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगी तो तब पीसीएम ग्रुप के लिए जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं जिनको इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना है उनके लिए एक सेपरेट पोर्टल जो है वो रहेगा, जिन्हें Pharmacy में एडमिशन लेना है उनके लिए सेपरेट पोर्टल रहेगा एडमिशन के लिए, जिन्हें एग्रीकल्चर में एडमिशन लेना है उनके लिए डिफरेंट एक जो पोर्टल है वो रहेगा, जहाँ पे आपको अपनी पूरी जो एडमिशन प्रोसेस है वो कंप्लीट करना होगा। ठीक है, तो यहाँ से सभी के लिए जो चीज़ है वो डिफरेंट हो जाएगी, इंजीनियरिंग वाला कहीं और रजिस्टर करेगा, Pharmacy वाला कहीं और। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको टाइम टू टाइम बताऊंगा जब प्रोसेस स्टार्ट होगी, बट अभी के लिए एक आइडिया ले लो कि डिफरेंट डिफरेंट जो पोर्टल्स है वो रहेंगे। ठीक है, इसके अलावा इस सभी के मन में ये डाउट होगा कि कब एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हो सकती है। तो अगर लास्ट ईयर का मैं बताऊँ गाइस तो लास्ट ईयर भी कुछ इसी टाइम पे जो रिजल्ट है वो लगा था। लास्ट ईयर गाइस जो एडमिशन प्रोसेस है वो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून 2023 को जो है वो स्टार्ट हुई थी। इस साल भी गाइस हमें इसके आसपास ही जो अपडेट है वो देखने को मिलेगा। जनरली रिजल्ट के दस दस पंद्रह दिन के अंदर अंदर जो एडमिशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाती है। अगर जल्दी प्रोसेस स्टार्ट होती है तो जून में ही, मतलब जून के एंडिंग एंडिंग में जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगी। अगर थोड़ा डिले होता है तो फिर जुलाई के फर्स्ट वीक में गाइस हमारी जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगी। इतना तो कंफर्म है। एक्सपेक्टेड डेट है जून का एंडिंग, अगर थोड़ा डिले होता है तो जुलाई के स्टार्टिंग में जो है वो हमारी प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो सकती है। ठीक है, अब प्रोसेस में क्या क्या होता है वो भी मैं आपको शॉर्ट में जो है वो बता देता हूँ। जैसे ही गाइस रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट होती, मतलब रिजल्ट के बाद जो एडमिशन की सबसे पहली स्टेप होती है वो होती है गाइस रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, जिसमें गाइस हमें जो है वो अपना रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है सीईटी के ऑफिशियल पोर्टल पे। अगर आपका इंजीनियरिंग रहेगा तो इंजीनियरिंग के पोर्टल पे आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, Pharmacy रहेगा तो Pharmacy. एंड जब रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा तो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा भी कि कैसे आपको Step by Step जो है वो रजिस्ट्रेशन करना है। ठीक है, रजिस्ट्रेशन करने के लिए गाइस ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस दिन का जो टाइम है वो दिया जाता है। जैसे लास्ट ईयर जो है वो चौबीस तारीख से रजिस्ट्रेशन शुरू हुआ था एंड दस जुलाई को जो है वो खत्म हुआ था, मतलब ऑलमोस्ट पंद्रह सोलह दिन का यहाँ पे जो टाइम है वो दिया गया था। ठीक है, इसी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में गाइस हमें अपने जो डॉक्यूमेंट है वो भी वेरीफाई करवाना होता है। कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं इसके ऊपर वीडियो मैंने बनाया है, वो भी आप देख सकते हो, उससे भी आपको समझ में आएगा। वो डॉक्यूमेंट्स सारे वेरीफाई होने के बाद गाइज फिर हमारी जो मेरिट लिस्ट है वो रिलीज़ होती है। मेरिट लिस्ट से गाइज हमें ये पता चलता है कि हमारा ओवरऑल जो रैंक है वो क्या है एंड कॉलेजेस जो है गाइज वो रैंक के बेसिस पे अलॉट होते हैं, ना कि परसेंटाइल। तो जो रैंक्स है वो बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं एंड ये जो रैंक्स है जैसे ही आपकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस खत्म हो जाएगी तो उसके तीन चार दिन बाद आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो रिलीज़ हो जाएगी, जिससे आपको समझ में आएगा कि आपका ओवरऑल जो रैंक है वो क्या है। एंड फिर गाइज रैंक रिलीज़ होने के बाद चार पाँच दिन बाद फिर हमारी कैप राउंड की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होती है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, पहले आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो रिलीज़ होगा, उसके बाद प्रोविजनल सीट मैट्रिक्स आएगा, जिससे ये पता चलेगा कि कौन से कॉलेज में कितने सीट्स जो है वो अवेलेबल है। एंड फिर गाइज यहाँ पे online submission and confirmation of option form CAP round one ये वाली जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होती है। तो लास्ट ईयर गाइज ये जो प्रोसेस है वो ट्वेंटी जुलाई को जो है वो स्टार्ट हुई थी। इस साल भी इस डेट के आसपास ही जो कैप राउंड की प्रोसेस है वो स्टार्ट होगी, जिसमें हमें कॉलेजेस के जो ऑप्शन है वो डालना होता है, ठीक है। तो जब भी ये प्रोसेस स्टार्ट होगी तब भी मैं आपको अपडेट दूंगा, बट सबसे इंपॉर्टेंट है रजिस्ट्रेशन करना, ठीक है। अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं करोगे तो फिर आप कैप राउंड्स के लिए जो है वो एलिजिबल नहीं रहोगे। तो जब भी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा वैसे मैं आपको अपडेट तो कर दूंगा, साथ ही में मैंने आपको जो एक्सपेक्टेड डेट्स है वो भी बता दी है। बट अपडेट आते ही फिर जो पोर्टल वगैरह वो चेंज होगा तो आपको चीज़ें समझने में हो सकता है डिफिकल्टी हो, तो वीडियोज़ के थ्रू आपको सारी जो चीज़ें है वो समझ में आ जाएगी, ठीक है। कैप राउंड में गाइस हमें कॉलेजेस के जो ऑप्शन है वो डालना पड़ता है, तो इसके लिए हमें कॉलेजेस जो है वो शॉर्टलिस्ट करना पड़ता है। अब इंजीनियरिंग के जो है गाइस वो तीन सौ से भी ज़्यादा कॉलेज है, अब कौन से कॉलेज का कट ऑफ कितना जाएगा ये समझना भी जो है वो थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है। तो इसे ईजी करने के लिए गाइस आप हमारे कॉलेजेस का लिस्ट का जो यूज़ है वो कर सकते हो। अगर आपको महाराष्ट्र के कॉलेजेस देखना है तो सारे महाराष्ट्र के colleges high to low cut off form में हमने यहाँ पे अरेंज कर रखे। अगर आपको सारे कॉलेजेस नहीं देखना है, बस स्पेसिफिक कोई डिस्ट्रिक्ट के कॉलेजेस देखना है, जैसे अगर आपको मुंबई के ही इंजीनियरिंग कॉलेजेस देखना है, वहाँ पे एडमिशन लेना है, तो आप मुंबई की लिस्ट देखना। यहाँ पे सारे आपको मुंबई के इंजीनियरिंग कॉलेजेस देखने को मिलेंगे। सबसे ज़्यादा कट ऑफ अभी सी एस ब्रांच का जाता है, इसलिए हमने यहाँ पे सी एस ब्रांच का कट ऑफ एंड रैंक का रेफरेंस देके इन्हें हाई टू लो के फॉर्म में जो है वो अरेंज कर रखा है। अगर जिस भी कॉलेज में सपोज करते हैं कि अगर आपको 90 परसेंटाइल मिले है किसी कॉलेज में, अगर जैसे ये कॉलेज है, इस कॉलेज में अगर आपको सी एस ब्रांच मिल रहा है तो समझ जाना उस कॉलेज में आपको कोई और भी ब्रांच जो है वो इजीली मिल सकता है, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे इजीली अपने कॉलेजेस जो है वो शॉर्टलिस्ट कर सकते हो। अगर आपको 90 परसेंटाइल के आसपास मिला हुआ है तो आप यहाँ पे 94 से लेके तो 83, 85, 86 तक के जो कॉलेजेस है वो शॉर्टलिस्ट कर लो एंड उन कॉलेजेस में सीएस के अलावा और कोई ब्रांच चाहिए होगी तो उनके भी कट ऑफ फिर आप जो है वो ईजिली चेक कर सकते हो। एंड फिर आपको सारे कॉलेजेस जो है वो चेक नहीं करना पड़ेगा। अगर आपको नागपुर की लिस्ट चाहिए तो नागपुर की भी मिल जाएगी, नासिक की भी है, पुणे में एडमिशन लेना है तो पुणे में जितने कॉलेजेस है वो सारी लिस्ट भी आपको कहीं यहाँ पे मिल जाएगी, जिससे आप ईजिली अपने कॉलेजेस जो है वो शॉर्टलिस्ट कर पाओगे, ठीक है। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक ही इसमें गाइस ये सारी लिस्ट मिल जाएगी, जिससे आप इजीली अपने जो कॉलेजेस है वो शॉर्टलिस्ट भी कर पाओगे एंड देख भी पाओगे कि कौन सा कॉलेज आपको जो है वो मिल सकता है, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके ज़रूर चेकआउट करना एंड यूज़ करना इन लिस्ट का। फिर गाइस जब कैपराउंड प्रोसेस स्टार्ट होती है तो कैपराउंड प्रोसेस में जब हम कॉलेजेस के ऑप्शंस डालते हैं उसके बाद तीन चार दिन बाद हमारा जो रिजल्ट है वो लगता है, जिससे हमें ये पता चलता है कि हमें कौन सा कॉलेज जो है वो अलॉट हुआ है। एक टाइम पे एक ही कॉलेज जो है वो मिलता है। कॉलेज अलॉट होने के बाद गाइस फिर वहाँ पे ऑप्शन आते हैं बेटरमेंट, फ्रीज, वो सारे। तो वो जब आएंगे तो उनके बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि इन ऑप्शन का क्या मीनिंग होता है एंड कैसे आप सेकेंड राउंड में वगैरह जो है वो जा सकते हो। अभी के लिए बस ये समझ लो कि सबसे पहले हमारी स्टेप रहेगी रजिस्ट्रेशन की, जो कि कुछ ही दिनों बाद जो है वो शुरू होगी, Pharmacy के लिए भी एंड इंजीनियरिंग के लिए एंड साथ ही में एग्रीकल्चर के लिए भी। तो जब भी वो प्रोसेस स्टार्ट होगी उसके लिए रेडी रहना एंड अभी के टाइम पे अपने सारे जो डॉक्यूमेंट्स है वो रेडी रखो, ताकि रजिस्ट्रेशन के टाइम आपको कोई भी जो प्रॉब्लम है वो ना आए। बाकी प्रोसेस स्टार्ट होते ही आपको डिटेल में सारे जो वीडियोज़ है वो देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो होप सो गाइज आपको सारी जो चीज़ है वो समझ में आ गई होगी एंड आपको कितना परसेंटाइल मिला है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना एंड जैसे ही अपडेट आता है वैसे मैं आपको सा, सारी जो चीज़ है वो टाइम पे बता दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइज, मिलता है ऐसी और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में।